इस एनिमे में जो हमारा मेन हीरो है, यानी कि यू, उसे बचपन से ही उसके पेरेंट्स काफ़ी बुरी तरह ट्रीट करते थे। वो लोग उसे डीमन डीमन कहते थे और इवन की गाली भी देते थे। पहले तो सिर्फ वो उसके ऊपर चिल्लाते और गुस्सा ही करते थे, लेकिन समय के साथ साथ उनका टॉर्चर यू के ऊपर और भी ज़्यादा बढ़ने लगा। एक दिन तो उसके फादर ने उसे जान से मारने की भी कोशिश करी, लेकिन कैसे भी करके वो अपने घर से भाग गया और इन्हीं लड़ाई झगड़े की वजह से उसके पेरेंट्स भी मारे गए थे। अब यहाँ पे यू अनाथ हो चुका था तो उसे ऑर्फनेज में भेज दिया जाता है, जहाँ अनाथ करके डायरेक्टर उसे बाकी बच्चों से भी मिलाती है। लेकिन यू का चाइल्डहुड बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहा था, इसलिए वो नए दोस्त बनाने से भी हिचकिचा रहा था। लेकिन उन बच्चों में से एक लड़के का नाम मीका होता है। वो हर बार यू की मदद करता था और धीरे धीरे करके उनकी फ्रेंडशिप और भी ज़्यादा बढ़ गई। यू की अब नई फैमिली से वही ऑर्फनेज के बच्चे ही बन चुके थे। बट ये खुशी ज़्यादा दिनों तक नहीं चली जब एक वायरस ने तेरह साल के ऊपर के सारे इंसानों को ख़त्म करना शुरू कर दिया। उस वायरस से सिर्फ और सिर्फ बच्चे ही बच पाए जिनकी उम्र तेरह साल से कम थी। वो लोग भले ही वायरस से बच गए, लेकिन शहर में वैम्पायर्स ने अटैक कर दिया, जो कि बच्चों को अपने पास कैद करके उन्हें फ्यूचर के लिए उनके खाना बनाने के लिए बड़ा कर रहे हैं। जिसके बाद वो वैम्पायर्स उन्हें एक अलग ही सिटी में ले जाता है। सारे बच्चों को उन्हें हर दिन अपना खून डोनेट करना पड़ता था, जिस वजह से हम देखते हैं कि यू और उसके दोस्त काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो चुके थे। वो इस जुग जुग की ज़िंदगी से बाहर निकलना चाहते थे। एक दिन जब यू और मीका आपस में बात कर रहे होते हैं, तभी अचानक से वो कुछ बच्चों को देखते हैं जो कि लगभग काफ़ी छोटे छोटे थे। वो ज़मीन में ड्राइंग बना रहे थे, जिस वजह से वैम्पायर्स उन्हें काफ़ी बुरी तरह पीटते हैं। ये देखकर यू अपने आप को रोक नहीं पाता और वो उस वैम्पायर से लड़ने के लिए चले जाता है। लेकिन तेरह साल का बच्चा आखिर इतने पावरफुल वैम्पायर को कैसे हरा सकता है? वो वैम्पायर उसका गला पकड़ के उसे मारने वाला ही था, तो मीका उससे माफी मांगने लगती है और इससे पहले कि वो यू को मारता, उस जगह पर एक नोबल वैम्पायर भी आ जाता है और उसके कहने पर वो वैम्पायर यू को छोड़ देता है। हम देखते हैं कि मीका उस वैम्पायर के पास जाता है और वो वैम्पायर मीका को रात के टाइम पर अपने पास बुलाता है। इससे ये पता चलता है कि मीका का कनेक्शन किसी नोबल वैम्पायर के साथ है। वेल, शाम के टाइम पर जब यू अकेले बैठा होता है तभी ऑर्फनेज की एक लड़की उसके पास आती है और वो उसे डिनर के लिए भी इनवाइट करते हैं। जब उसके ऑर्फनेज के बच्चे साथ में डिनर कर रहे होते हैं तो वो एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं कि आखिर मीका, मैंने सुना है कि उसके कनेक्शन नोबल फैमिली से जुड़े हुए हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि वो अपना ब्लड डोनेट करने के लिए जाती होगी और इसलिए हमें वो लोग अच्छा अच्छा खाना देते हैं। उस बात को सुनकर यू को काफी ज्यादा बुरा लगता है। रात के टाइम पर जब मीका वापस आती है, यू अपने दोस्त मीका से पूछता है कि आखिर वो वहाँ पे क्यों गया था, जिस पर मीका बताता है कि ये सब कुछ छोड़ो, बट ये देखो कि मुझे उस जगह से क्या मिला। उस जगह से बाहर जाने का मैप मौजूद था और वो उससे कहता है कि हम इस जगह से भाग सकते हैं, इसलिए वो बाकी बच्चों को भी उठाकर उस मैप के सहारे जाने लगता है। जब वो लोग अंडरग्राउंड सिटी से उस जगह से निकलने वाले ही थे कि वो नोबल वैम्पायर आकर उनके सामने खड़ा हो जाता है। वो मीका से कहता है कि मैंने नहीं सोचा था तुम ऐसा करोगे, और यहाँ वो एक एक करके सारे बच्चों को यू और मीका के आंखों के सामने मार देता है। और अब से वहाँ पे यू और मीका ही बचा था। मीका अपने दोस्त को बचाने के लिए अपने पास से गन बाहर निकालता है और वो उस नोबल वैम्पायर के ऊपर पॉइंट कर देता है। वो यहाँ पे यू से उस जगह से भागने के लिए कहता है, लेकिन यू उसे अकेला छोड़ के नहीं जाना चाहता था। दूसरी तरफ वो नोबल वैम्पायर मीका के ऊपर भी अटैक कर देता है। उसका दोस्त काफी ज्यादा इंजर्ड हो जाता है, इवन कि उसका हाथ भी कट चुका था, लेकिन सही टाइमिंग में उसे बचाने के लिए यू उसके सर में शूट कर देता है और वो वैम्पायर वहीं पर ही मर जाता है। यहाँ पर जब यू मीका को भी अपने साथ लेकर जा रहा था तो मीका उससे कहता है कि वो नहीं आ पाएगा और उसकी वजह से वो भी इसी जगह में फंस जाएगा। उसके पास वैसे भी ज़्यादा टाइम नहीं है इस जगह में रुकने का, वो कभी भी मर जाएगा। ये सुनकर यू उस जगह से रोते रोते भाग जाता है। जब वो उस जगह से बाहर निकलता है तो वो एक ग्रुप से टकराता है। असल में वो डीमन मून ग्रुप था। वो लोग भी इंसान थे जो कि वैम्पायर के अगेंस्ट फाइट कर रहे हैं। उस ग्रुप में से एक बंदे का नाम गिरिन होता है। गिरिन उसे देखकर पहचान लेता है और दूसरी तरफ यू बदले की आग में उनके ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए रेडी हो जाता है। उसे सिर्फ बदला लेना था वैम्पायर के खून से। और अब हम देखते हैं कि लगभग दो साल बीत चुके थे और यू पंद्रह साल का हो चुका था, जहाँ उसने गिरिन के कहने पर मिलिट्री स्कूल को ज्वाइन कर लिया था। लेकिन उस स्कूल में वो किसी भी दोस्त को नहीं बनाता क्योंकि वो किसी और को नहीं खोना चाहता था। लेकिन हम देखते हैं कि उसका ध्यान अपनी क्लास में नहीं था क्योंकि उसे सिर्फ जाकर वैम्पायर से फाइट करनी थी। लेकिन वो ये काम तब तक नहीं कर सकता जब तक कि उसकी एजुकेशन कंप्लीट नहीं हो जाती। उसके ऐसे बिहेवियर में उसके क्लास टीचर उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होता है, जिस पर कि यू के जो पीछे बैठी होती है लड़की यानी कि शिनोवा, वो उसे बताती है कि अगर वो ऐसी हरकतें करेगा तो उसे स्कूल से सस्पेंड कर दिया जाएगा। और एक दिन जब वो आपस में बातें करते हुए जा रहे थे कि वो कुछ बच्चों को देखते हैं जो कि एक लड़के को बुली कर रहे थे। उस लड़के का नाम युवजी होता है। यू उन लोगों के साथ फाइट करना चाहता था लेकिन शिनोवा उसको रोक देती है। वो कहती है कि वो हमारे सीनियर्स है और अगर हमने ऐसा करा तो ये लोग हमें मिलिट्री से भी बाहर निकाल देंगे, जिस पर कि यू खुद पिट कर उस बंदे को बचा लेता है। जब वो तीनों जा ही रहे होते हैं रास्ते में तो यहाँ पर यू उससे पूछता है कि आखिर तुमने मिलिट्री ज्वाइन क्यों करी, जिस पर कि युवजी बताता है कि बचपन में इसकी बहन को वैम्पायर ने मार दिया था और उसी का बदला वो लेना चाहता है वैम्पायर से। जब वो लोग उस जगह से जा ही रहे होते हैं कि तभी एक बिल्डिंग में काफी बड़ा ब्लास्ट होता है और वहाँ पे सायरन्स बजने लगते हैं। असल में वो लोग उन्हें अलर्ट कराते हैं कि उनकी कैद से एक वैम्पायर भाग चुका है। शिनोवा उनसे कहते हैं कि हमें बड़ों की मदद लेनी चाहिए, मुझे जाकर अपने लीडर किरण को बताना होगा। लेकिन यहाँ पर यूँ कहता है कि तब तक काफ़ी ज़्यादा देरी हो जाएगी और वो उस वैम्पायर से लड़ने के लिए अपनी क्लास में जाता है, जहाँ से कि वो अपनी स्वाड लेकर पहुँच जाता है। वो वैम्पायर से क्लासरूम में भी दिख जाता है जहाँ पर कि वो एक बच्ची का खून पी रही होती है, जिसे देखकर यू उसके साथ फाइट करने लगता है। लेकिन वो वैम्पायर उससे काफ़ी ज़्यादा पावरफुल थी। इससे पहले कि वो यू को मारती उस जगह में युवची भी आ जाता है और उसका ध्यान भटकाने लगता है। वो यू से कहता है कि भाग जाओ इस जगह से। लेकिन हम देखते हैं कि यहाँ पे वो वैम्पायर उस युवची को भी नीचे धक्का देकर यू के पास बढ़ने लगती है और वो यहाँ पर उसका गला पकड़ के दबाने लगते हैं, जिस पर कि वो दोनों के दोनों ही खिड़की से बाहर गिर जाते हैं। लेकिन हम देखते हैं कि सही टाइमिंग पे यू ने उसके पेट में तलवार डाल चुकी थी, जिस पर कि वो लड़की कहती है कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो वैसे भी इतनी आसानी से नहीं मरने वाली और एक बार मैं तुम्हारा खून पी दूंगी तो मैं तो बिल्कुल ठीक हो जाऊंगी। और यहाँ जैसे ही वो उसका खून पीती है उस जगह में गिरिन आकर अपनी कर्स वाली स्वाड को उसके सीने में घोंप देता है, जिस पर कि वो वैम्पायर उसी जगह में मर जाता है। गिरिन को देख कर यू कहता है कि उसे भी उसकी टीम को ज्वाइन करना है, अब वो इस मिलिट्री स्कूल में नहीं रह सकता। जिस पर गिरिन कहता है कि तुमने तो कहा था कि तुम्हें टीम वर्क बिल्कुल भी पसंद नहीं है और वो ऐसे बंदे को नहीं रखना चाहता जिसको टीम वर्क में कोई भी इंटरेस्ट ना हो। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि यू इंजर्ड होने की वजह से बेहोश हो जाता है। यहाँ वो अपने सपने में मीका और अपनी ऑर्फनेज की फैमिली को देखता है, जहाँ पर कि उसके दोस्त उससे कहते हैं कि अगर वो बदले की आग में ऐसे ही जिएगा तो वो आगे बढ़ के कुछ नहीं कर पाएगा, उसे नए दोस्त बनाने ही होंगे। और ये कहकर वो उस जगह से जाने लगता है। तभी यू भी उठ जाता है और वो देखता है कि उसके बगल में युवची है। युवची उसे ठीक देखकर बहुत ज्यादा खुश होता है। तभी उस जगह में शिनोवा भी पहुंच जाती है। वो कहती है कि आज के परफॉर्मेंस की वजह से गिरिन काफी ज्यादा खुश हुआ है और उन्होंने हम तीनों को बैटल फील्ड में जाने की इजाजत दे चुकी है। इसके बाद हम देखते हैं कि यू जब ठीक हो चुका था तो वो यहाँ पे गिरिन के साथ प्रैक्टिस करने के लिए आता है। उसकी प्रैक्टिस को देखकर गिरिन को यकीन हो जाता है कि यू अब लायक बन चुका है कि वो कर्स वेपन को चला पाए। इसके बाद वो कुछ स्टूडेंट्स को लेकर एक अंडरग्राउंड बेस में पहुंच जाता है। वो उन सारे स्टूडेंट्स को बताता है कि तुम्हारी वेपन में एक तरह के डिमोनिक पावर्स मौजूद होंगी, लेकिन अगर तुम उस टेस्ट को पास कर दोगे तभी तुम्हें वो वेपन मिलेगा। यहाँ सेरेमनी शुरू होती है और सारे के सारे स्टूडेंट्स अपने अपने वेपन को छू, जैसे यू अपने डिमोनिक वेपन को छूता है तो वो एक अलग ही जगह में पहुंच जाता है।
हैं।
उससे पीछे से आवाज़ सुनाई देती है और असल में वो मीका की आवाज़ होती है। उससे बात करने की कोशिश करते है लेकिन यू उसे पहचान लेता है। उस डीमन से कहता है कि आखिर वो उसकी फैमिली को बीच में क्यों लेकर आ रहा है, उसके पास हिम्मत है तो वो उसके सामने क्यों नहीं आता।
अगर
जिस पर कि वो डीमन अपने असली रूप में आ जाता है। वो यू से कहता है कि आखिर उसे पावर्स क्यों चाहिए, जिस पर यू कहता है कि उसे बदला लेना है। वो बदले की आग में पागल हो चुका है, वो उन वैम्पायर्स को मारना चाहता है। जिसके जवाब में वो डीमन उससे कहता है कि वो उसे काफ़ी ज़्यादा पावर्स दे सकता है। कि तभी अचानक में उस जगह में उसके ऑर्फनेज के बच्चे भी आ जाते हैं। वो यू से कहते हैं कि क्या तुम हमें इतने जल्दी भूल गए, लेकिन उनकी लाशों को देखकर यू को काफ़ी ज़्यादा बुरा लग रहा होता है। वो उस डीमन से कहता है कि आखिर वो उसकी फैमिली को बीच में क्यों घसीट रहा है, वो चुपचाप उसे पावर्स क्यों नहीं दे देता। जिस पर कि वो डीमन एग्री हो जाता है। वो डीमन उसे नाम अपना शिरुमारू बताता है। वो यू से कहता है कि वो उसकी पावर सिर्फ तब तक ही कंट्रोल कर पाएगा जब तक कि वो अपने आप को स्ट्रॉन्ग बना पाए, और अगर वो कभी भी वीक महसूस होगा तो वो उस जगह से चले जाएगा। जिस पर कि यू एग्री हो जाता है और उसके बाद वो डीमन उसकी स्वाड के अंदर घुस जाता है। यहाँ यू देखता है कि वो इस टेस्ट में बिल्कुल पास हो चुका है और वो स्वाड उसके पास है। तभी वो अपने सामने कामुजुकी को भी देखता है जिसने कि वो टेस्ट पार कर चुका था, लेकिन उसका दोस्त यानी कि यामागुची अभी भी अपने डीमन के साथ लड़ रहा है।
लेकिन तभी अचानक से काफ़ी बड़ा ब्लास्ट होता है और यहाँ पर वो सबके सब लोग देखते हैं कि वो डीमन उसके ऊपर हावी हो चुका है क्योंकि वो उस टेस्ट में फेल हो गया। और इसके बाद यावाकुची वहाँ के लोगों को मारने लगता है क्योंकि वो होश खो बैठा था। ग्रिफिन अपने साथियों से कहता है कि वो जाकर अभी यावाकुची को मार दे, लेकिन यू उन्हें रोकता है। वो कहता है कि हम उसे रोक सकते हैं, लेकिन ग्रिफिन उससे कहता है कि ये तो इम्पॉसिबल है, तुम ऐसा नहीं कर पाओगे, इवन कि वो डीमन तुम्हें ही हर्ट कर देगा। तो उसी तरफ हम देखते हैं कि यू यावाकुची के वेपन के सामने खड़ा हो जाता है। वो उसे याद दिलाने की कोशिश करता है कि उसे बदला भी तो लेना है, जिस पर कि हम यहाँ पर यावाकुची को उसके माइंड में देखते हैं। उसकी बहन उसे बेड के नीचे छुपा रही होती है, जिस पर कि यावाकुची अब बहुत ज्यादा गुस्से में आ चुका था। वो भी उस जगह से बाहर आ जाता है और उन वैम्पायर से लड़ने लगता है, यानी कि अब वो अपने डर से जीत चुका है और वो डीमन उसके ऊपर हावी नहीं हो रहा। इसके बाद वो उस वेपन को वहीं छोड़कर यू के पास आकर रोने लगता है। दूसरी तरफ गिरिन यू के इस टैलेंट को देखकर काफी ज्यादा हैरान होता है। यहाँ जब वो दोनों के दोनों दोस्त रो रहे होते हैं तो दूसरी तरफ गिरिन उनके पास आता है। वो उनको लात मार के बताता है कि वो अपने रेवेंज के बारे में भूल जाए, अब उसकी फैमिली उसके नए दोस्त है, उन्हें स्क्वाड में रहकर ही काम करना होगा, एक दूसरे को हर मुश्किल समय में बचाना होगा और इसी चीज को ही टीम वर्क कहते हैं। इसके बाद वो उनके ग्रुप को बताता है कि कल तुमने बैटल फील्ड में जाना है। अगले दिन हम देखते हैं जहाँ पर कि वो सबके सब एक सिटी को बचाने के लिए अपने मिशन में निकल पड़ते हैं। उनके ग्रुप में जो शिनोवा होती है वो बाकी लोगों को भी बताती है कि उसके पास एक तरह की पिल्स मौजूद है और ये पिल्स उनकी पावर्स को दुगना कर सकते हैं। ये इस्तेमाल सिर्फ वो तभी कर सकते हैं जब वो काफी ज्यादा मुसीबत में हो। एक पिल खाने के बाद उनकी पावर्स एक गुना और बढ़ जाएगी और दो पिल खाने से दो गुना और। लेकिन वो उन लोगों को वार्न करती है कि वो तीसरी पिल को ना ही ले तो ठीक रहेगा, क्योंकि तीसरी पिल की पावर्स को संभाल पाना काफी ज्यादा मुश्किल है। लेकिन एक और बात मैं तुम्हें और बता देती हूँ, इस पिल का असर लगभग पंद्रह मिनट तक रहेगा। यहाँ जब वो लोग आपस में बातें कर ही रहे होते कि तभी अचानक से उनकी गाड़ी के ऊपर अटैक हो जाता है, जिस वजह से उनकी गाड़ी पलट जाती है। लेकिन हम देखते हैं कि उनका ग्रुप बिल्कुल सही था। इसके बाद वो बैटल फील्ड में उतर के लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। तभी उन लोगों की नज़र उनके लीडर यानी कि गिरिन के ऊपर जाती है। उसे एक वैम्पायर मारने ही वाला होता है और वो काफी ज्यादा इंजर्ड भी था। उसे बचाने के लिए उनका ग्रुप उसी की तरफ बढ़ने लगता है, लेकिन तब तक काफी ज्यादा देर हो चुकी थी क्योंकि वो वैम्पायर गिरिन की छाती में उस स्वॉर्ड को घुसा देता है, जिसे देखकर यू को काफी ज्यादा गुस्सा आती है और वो भी अपनी स्वॉर्ड को लेकर उस वैम्पायर को रुकने के लिए कहता है, जिसे देखकर वो वैम्पायर जैसे ही पीछे मुड़ता है तो यू उसकी छाती में अपना स्वॉर्ड घुसेड़ देता है। लेकिन जब वो उसके चेहरे को देखता है तो वो दोनों के दोनों ही एक दूसरे को देखकर काफी ज्यादा शौक होता है, क्योंकि असल में वो बंदा और कोई नहीं था बल्कि यू का बचपन का साथी यानी कि मीका था, जिसे देखकर उसका गुस्सा भी शांत हो चुका था। दूसरी तरफ गिरिन उससे कहता है कि इसके बहकावे में मत आओ, याद करो कि ये लोग तुम्हारे दुश्मन हैं। वो उससे कहता है कि अपनी स्वॉर्ड का कर्स एक्टिवेट करो, लेकिन यू जो कि काफी ज्यादा शौक में था वो मीका को नहीं मारना चाहता था, जिस पर कि गिरिन को काफी ज्यादा गुस्सा आती है। वो अपनी स्वॉर्ड को निकाल कर मीका को मारता है, लेकिन मीका उस जगह से बच जाती है, जिसे देखकर गिरिन यू को पंच मारता है और कहता है कि मैंने तुम्हें कहा था ना, क्या तुम बेवकूफ हो, तुम्हारी वजह से एक वैम्पायर हमारे हाथ से छूट गया। तभी उस जगह पर वो लोग देखते हैं कि बाकी के वैम्पायर्स भी पहुँच चुके थे और उनमें से एक वही नोबल वैम्पायर था। यू उसे भी देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है कि वो अभी भी ज़िंदा है। उस वैम्पायर का नाम फेरिड होता है। फेरिड यहाँ पर उनको देखकर उनके ऊपर अटैक करने के लिए कहता है, जिस पर कि गिरिन अपने साथियों को इस जगह से भागने के लिए कहता है। लेकिन हम देखते हैं कि फेरिड जो कि यू का रास्ता रोक देता है, वो उससे कहता है कि आखिर तुम मुझे कैसे भूल सकते हो, मैंने तो अपने हाथों से तुम्हारी इस पूरी फैमिली को तबाह कर दिया था ना। जिस बात को सुनकर यू काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है। वो अपने बदले की आग में उसके ऊपर अटैक करने लगता है, लेकिन सही टाइमिंग पे ही मीका उसे बचा लेता है। वो उसकी मदद करता है उस जगह में भागने के लिए। वो उससे कहता है कि तुम इस जगह से भाग जाओ, इससे पहले कि वो लोग तुम्हें हार्म पहुंचाए। जिस पर यू कहता है कि आखिर वो उस बंदे की मदद क्यों कर रहा है जिसने कि उसकी पूरी फैमिली को मार दिया। उसके जवाब में मीका उससे कहता है कि तुम्हें क्या लगता है इंसान दूध के धुले हैं, उन्होंने भी बहुत पाप करे। उनकी बातों को सुनकर यू नीचे उतरता है, उससे कहता है कि वो क्या बकवास कर रहा है। और वो कहता है कि वो इस जगह में अपने दोस्तों को छोड़ के नहीं जाएगा। इसके बाद जैसे ही वो अपने टीममेट्स को देखता है तो वहाँ पे शिनोवा के ऊपर एक वैम्पायर उसका खून चूस रहा होता है। शिनोवा दर्द में चिल्ला रही होती है, जिससे सुनकर यू उसकी मदद करने के लिए जा रहा था, लेकिन मीका उसे रोक देता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि उसे काफी ज्यादा गुस्सा आती है और उसकी एक आंख रेड कलर में ट्रांसफॉर्म हो जाती है। इसके बाद वो बेहोश हो जाता है और दूसरी तरफ जब उसकी आंख खुलती है तो वो अपने सामने उसी डीमन को पाता है जो कि उसके स्वाट के अंदर है। और डीमन उससे कहती है कि मैंने तुमसे कहा था ना कि अपने डर को, अपने पास्ट को अपने ऊपर हावी मत होने देना, और इस वक्त तो वो वही कर रहा है। और इसके बाद उसकी डिमोनिक पावर्स उसके ऊपर हावी होने लगती है। और अब सीन प्रेजेंट में आता है जहाँ पर कि मीका देखती है कि उसका दोस्त एक काफी बड़े मॉन्स्टर में बदलने लगा है। वो अपने होश खो बैठता है और गुस्से की आग में वहाँ पे सारे वैम्पायर्स के ऊपर अटैक कर देता है, जिसके बाद तो वो वैम्पायर्स भी काफी ज्यादा हैरान होते हैं उसकी पावर्स को देखकर। यू की बॉडी से काफी ब्लैक कलर का ऑरा बाहर आ रहा होता है जो कि लगभग एक बिल्डिंग से भी काफी ज्यादा बड़ा था। वहाँ पे एक मैसिव ब्लास्ट होता है जिससे कि पूरी आधी जमीन ही गायब हो जाती है। यहाँ डर के मारे आधे वैम्पायर तो छुप चुके थे। दूसरी तरफ शिनोवा जो कि यू को उसके होश में लाने के लिए कहती है तो यू उसके ऊपर भी अटैक करने के लिए चल पड़ता है। इससे पहले कि वो यहाँ पर शिनोवा को भी मारता, बीच में मीका आकर उसे बचा लेता है क्योंकि वो नहीं चाहता था कि अब वो अपने किसी नए दोस्त के जाने का गम मनाए। दूसरी तरफ ये सब कुछ देख कर किरिन शिनोवा से कहता है कि जाकर उसे उसके होश में लेकर आओ। वो यहाँ पर वैम्पायर के साथ फाइट कर रहा था इसलिए वो कुछ भी नहीं कर पाता। यहाँ पे शिनोवा जो कि यू के गले लग जाती है और उसे उसके होश में आने के लिए कहती है। उसकी आवाज़ को सुनकर हम देखते हैं कि यू वापस से नॉर्मल हो जाता है। ये सब कुछ देखकर नीचे गिरिन हंसने लगता है और कहता है कि देखा हम जीत गए ना, जिस पर फेरिड कहता है कि इतनी भी जल्दी क्या है, सबसे पहले मैं तुम्हें ही मार के जाऊंगा इस जगह से। और इससे पहले कि वो उसका गला दबा के उसे मार देता है, वो देखता है कि किसी ने उसके ऊपर गन पॉइंट करी हुई है और वो किसी तरह की गन नहीं, एक बंदा उसके ऊपर अटैक कर देता है जो कि गिरिन के आर्मी का था। और उस जगह में गिरिन की पूरी फौज पहुंच जाती है जिसने कि उस वैम्पायर फेरिड और उसके सारे लोगों को घेर चुका था। और उस जगह में उराकी नाम का सोल्जर पहुंचा है जो कि उन सारे वैम्पायर्स को सरेंडर करने के लिए कहता है। सीन शिफ्ट होता है जहाँ पर कि हम शिनोवा को देखते हैं, वो यहाँ पर गिरिन के पास आती है और उससे कहती है कि आपने जो भी कहा था मैंने बिल्कुल वही करा, यानी कि उन्होंने जो पिल यू को गाड़ी में दी थी, असल में वही पिल के वजह से वो एक मॉन्स्टर में कन्वर्ट हो चुका था। ये एक तरह का उनका एक्सपेरिमेंट था। लेकिन गिरिन शिरोवा को बताता है कि तुम्हें चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है, क्योंकि पाँच दिन के बाद उस ड्रग का असर खत्म हो जाएगा और यू बिल्कुल ठीक हो जाएगा, जिस पर कि शिनोवा एग्री हो जाती है। अब यहाँ पर गिरिन उससे पूछता है कि क्या तुम्हें यू पसंद तो नहीं है, तुम उसकी इतनी परवाह क्यों करती हो, जिस पर कि शिनोवा और उसके दोनों गाल लाल हो जाते हैं। वेल, इसके बाद वो यू के पास आते हैं जो कि अभी भी बेहोशी की हालत में थी। यहाँ हम पास का सीन देखते हैं जहाँ पर कि जब यू घायल हालत में था तो मीका उसे बचाने के लिए जा रही होती है, लेकिन फेरिट उसे रोक देता है और कहता है कि क्या तुम्हें सच में लगता है वो इंसान तुम्हें उसकी मदद करने देंगे, वो तुम्हें पकड़ के तुम्हारे ऊपर भी एक्सपेरिमेंट करेंगे और वैसे भी उसकी इस हालत के जिम्मेदार वो लोग खुद ही है। यहाँ पर मीका फेरिट के ऊपर चिल्लाता है और कहता है कि वो यहाँ पे यू को छोड़ के नहीं जाएगा, जिस पर कि फेरिट उसका गला दबाने लगता है। अब वो बेहोश हो जाता है और हम अगले सीन में उसे कैप्सूल के अंदर देखते हैं। असल में इस कैप्सूल के अंदर जो भी स्वार्ड यानी कि कर्स स्वार्ड उनके ऊपर लगी है उसका कर्स हट जाएगा। मशीन से आवाज आती है कि कर्स हट चुका है, जिस पर कि मीका उस कैप्सूल से बाहर निकल जाता है, बट वो रो रहा होता है क्योंकि उसे यू की परवाह हो रही होती है। हमें पता चलता है कि उन वैम्पायर्स ने यहाँ पर मीका को भी वैम्पायर बना चुका है। उसके दोस्त यहाँ पर आपस में बातें कर रहे होते हैं कि मीका के इतने गंदे बिहेवियर के वजह से उसे अभी तक जिंदा छोड़ दिया है, उसी को देखकर मैं इतना ज्यादा हैरान हूँ, आखिर फेरिट उसे मार क्यों नहीं देता है। जिस पर उसका दूसरा साथी कहता है शायद इसलिए क्योंकि उसके रिलेशन से नोबल फैमिली की प्रिंसेस से है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि मीका उस जगह से चले जाता है क्योंकि उसे नोबल फैमिली से किसी बंदे ने मिलने के लिए बुलाया था और वो नोबल मेंबर और कोई नहीं बल्कि प्रिंसेस होती है। दूसरी तरफ हम यू को देखते हैं जो कि जब होश में आता है तो उसके बगल में यावाकुची होता है। यू उससे कहता है कि आखिर हुआ क्या था उस जगह में, तो जिस पर हम देखते हैं कि यावाकुची काफी ज्यादा खुश होता है और वो बाकी साथियों को भी बुलाने के लिए चले जाता है। लेकिन यहाँ पर यू उससे पूछता है कि क्या बाकी के लोग ठीक है, जिस पर कि यावाची बताता है कि सब ठीक है सिवाय उसको छोड़ के। वो लगभग सात दिन बाद कोमा से निकला है। उसे सुनकर उसे थोड़ा सा आराम मिलता है कि वो सब लोग ठीक है और इसे इस बात की भी खुशी होती है कि मीका भी बिल्कुल ठीक है। उसे लगा था कि शायद वो मर चुकी होगी, लेकिन वो अपने से वादा करता है कि वो जरूर उस जगह से उसे लेकर आएगा और इसे याद करके वो रोने लगता है। तभी उस जगह में शिनोवा भी पहुंच जाती है। वो उससे कहता है कि मैंने तो सुना था कि लड़के रोते नहीं है, लेकिन वो कहती है कि अगर रोने से तुम्हारा दिल हल्का होता है तो तुम रो सकते हो। जिस पर कि यू से पूछता है कि आखिर बैटलफील्ड में क्या हुआ था, तो शिनोवा मजाक में कहती है कि वो सो गया था, लेकिन इसके बाद वो बताती है कि जब वो बेहोश हो गया था तो उसके बाद उनकी टीम लगभग हार ही चुकी थी, लेकिन अच्छा हुआ कि टाइम पर बैकअप भी पहुंच गया, यानी कि हारुटो और बाकी मेंबर्स भी, जिस वजह से हमने छोटे मोटे वैम्पायर्स को भी मार दिया, लेकिन बाकी के वैम्पायर उस जगह से भाग चुके थे, जैसे कि फेरिट और उसके लोग। वेल, वो उसे ये भी बताती है कि मीका को उसके वैम्पायर लोग उसे अपने साथ ले गए, लेकिन वो ठीक है, इस बात का तुम्हें खुशी मनाना चाहिए। यहाँ पर यू नोटिस करता है कि शिनोवा के गले में बैंडेज लगा हुआ है और जब वो उसका रीजन पूछता है तो शिनोवा बताती है कि फाइट के दौरान एक वैम्पायर ने उसके खून पीने की कोशिश करी थी, तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा कोई चोट नहीं लगी। लेकिन तभी अचानक से उनकी टीम की एक मेंबर भी आ जाती है जो कि उन दोनों को इतना क्लोज देखकर गलत समझ रही होती है। और यहाँ पर उसकी गर्दन में काटने का निशान देखकर वो उसके ऊपर चिल्लाने लगती है। तभी उस जगह में कामाशुकी भी आ जाता है जो कि लाइट ऑन करके उस लड़की को दूर करता है और कहता है कि एक तो वो अभी ठीक हुआ है और तुम उसके ऊपर इतना चिल्ला रही हो। वेल इसके बाद वो हँसी मजाक में बातें करने लगते हैं और वो यहाँ पे यू को भी समझाते हैं कि अगले बार से उसे अकेले रश पे जाने की ज़रूरत नहीं है, सब के सब टीम वर्क करेंगे। और यहाँ पर वो हँसते हँसते बातें भी करने लगते हैं। दूसरी तरफ हम वैम्पायर्स को देखते हैं जहाँ पर कि वो सबके सब कितने ज़्यादा बोरिंग नजर आ रहे थे और दूसरी तरफ मीका प्रिंसेस के सामने बैठा होता है। दूसरी तरफ जब यू के दोस्त उसके कमरे से चले जाते हैं तो यू अपनी खिड़की को खोलता है और चाँद को देखते हुए याद करने लगता है मीका को, और दूसरी तरफ मीका भी वही कर रहा होता है। और यहाँ वो दोनों दोस्त एक दूसरे से वादा कर रहे होते हैं कि वो एक दूसरे को रेस्क्यू ज़रूर करेंगे। दूसरी तरफ फेरिड को देखते हैं जो कि नई चाल चला रहा होता है। इसके बाद यहाँ पे जब शिनोवा गिरिन के साथ फाइट कर रही होती है तो फाइटिंग के दौरान वो उससे कहता है कि उसकी बड़ी बहन तो उससे काफ़ी ज़्यादा पावरफुल थी, आखिर शिनोवा ऐसी क्यों है। अब जिस पर शिनोवा अपनी बहन के बारे में और कुछ सुनना चाहती थी लेकिन गिरिन उसे नहीं बताता है। इसके बाद जब वो यू के पास जाती है यहाँ पर कि यू लाइब्रेरी में एक किताब पढ़ रहा होता है कि आखिर वैम्पायर्स को वापस से ह्यूमन में कैसे कन्वर्ट किया जाएगा, जिस पर कि वो देखती है और कहती है कि तुम अपने दोस्त के बारे में सोच रहे हो और तुम उसी को ठीक करना चाहते हो, है ना। और वो बताती है कि इसके बारे में तो मुझको भी नहीं पता। कि तभी अचानक से उन्हें एक आवाज़ सुनाई देती है और वो लोग यू को ऑफिस में बुला रहे होते हैं। जब वो लाइब्रेरी से बाहर जाता है तो उसे वहाँ पे गिरिन भी दिखाई देता है। गिरिन उससे कहता है कि लगता है तुम्हारा प्रमोशन होने वाला है, बट इतना भी ज़्यादा आसान बात नहीं है। ये उससे कहता है कि वो उसका पीछा क्यों कर रहा है, लेकिन गिरिन उसके पीछे पीछे जा रहा होता है। रास्ते में उसे एलिवेटर में उसकी फ्रेंड भी दिखाई देती है। वो रो रही होती है क्योंकि उसका प्रमोशन नहीं हुआ उसके फैमिली बैकग्राउंड की वजह से। जब वो उस ऑफिस में पहुंचता है तो वो देखता है कि एक वैम्पायर उसके ऊपर अटैक कर देता है। उस अंधेरे कमरे में वो उसे एक ही बार में वैम्पायर को ढेर कर देता है। तभी लाइट्स ऑन होती है और वहाँ पे हारुडो और उनकी दूसरी टीम होती है। हारुडो उसके ऊपर अपने कर्स से अटैक करता है, लेकिन हम देखते हैं कि कैसे यू बड़ी आसानी से उसके कर्स को ब्लॉक करते हुए उसके ऊपर पीछे वार करने ही वाला था, लेकिन तभी उनकी एक लड़की आकर, उसका नाम एआई होता है, वो उसे बचा लेती है। और तभी उस जगह पर शिन भी आ जाता है। वो कहता है कि मैं भी देखता हूँ कैसे तुम लॉन्ग रेंज से अपने आप को बचा पाओगे। हम देखते हैं कि यू यहाँ पे कैसे उसके अटैक से अपने आप को बचा रहा था, बट शिन उससे ज़्यादा पावरफुल था इसलिए वो उसे हरा देता है। उनका गुरु यू से कहता है कि तुम्हारे स्कूल्स तो अच्छे है, लेकिन तुम और शिनोवा के ऊपर हमें शक है क्योंकि तुम तो वैम्पायर्स के यहाँ से ही आए हो ना, कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम जासूस हो। और इसके बाद वो यहाँ पे यू को टॉर्चर करने लगता है। वो उससे पूछते हैं कि वो सच से बताए कि आखिर वो यहाँ पे किस लिए आया है, जिस पर यू साफ मना कर देता है क्योंकि वो यहाँ पे मीका और उसके रिलेशनशिप के बारे में पूछ रहे थे। यू उसे मीका के बारे में बताने से साफ इनकार कर देता है, जिस पर कि हारुडो और उनका ग्रुप उसके दोस्तों को कैप्चर करके उन्हें पीटने लगता है। उन्हें ऐसी हालत पे देखकर यू सब कुछ बताने लगता है कि कैसे वो उन वैम्पायर्स की जगह पे पहुंचे थे और कैसे फेरिड और उसके लोगों ने उसके सारे अपनों को मार डाला। उसे ना चाहते हुए भी मीका के बारे में बताना पड़ता है, जिसके बाद हारुडो उसको और उसके साथियों को छोड़ देता है। यहाँ पे बाहर उनके ग्रुप के मेंबर्स उनका वेट कर रहे होते हैं। यहाँ पे यू गिरिन के पास आता है और उससे कहता है कि आखिर तुमने मुझे क्यों बचाया, जिस पर गिरिन कहता है कि क्योंकि मैंने तुम्हारी आंखों के अंदर वो आग देखी बदले की। जिस पर यू उससे कहता है कि क्या हम मीका को भी बचा सकते हैं, तो गिरिन उससे कहता है कि वो तो मैं तभी बताऊंगा ना जब तुम पावरफुल बन जाओगे। वह सीन शिफ्ट होता है और अब हम यहाँ पे मीका को देखते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा तकलीफ में होता है कि तभी उसके पास फेरिड आता है और उससे कहता है कि भूलो मत, अब तुम वैम्पायर हो, इस जगह में जिंदा रहने के लिए तुम्हें किसी इंसान का खून तो पीना ही होगा। और इसके बाद वो एक इंसानी बच्चे को मारने लगता है और उससे कहता है कि इसका खून पी लो। लेकिन हम देखते हैं कि यहाँ पे मीका उस बच्चे को हर्ट नहीं करना चाहता था, इसलिए वो साफ इनकार कर लेता है। जिस पर कि फेरिड उसे उसी जगह में छोड़ के चले जाता है और कहता है कि भुगतो अपनी सजा। बाहर हम यहाँ पे यू और उसके पूरे ग्रुप को देखते हैं जो कि अपने कर्स की पावर्स को और भी ज़्यादा बढ़ाना चाहते थे, इसलिए उन्हें सबसे पहले अपने डीमंस के साथ अपनी दोस्ती को बढ़ानी होगी। और इसी चीज़ की ट्रेनिंग करने के लिए वो एक खाली सिटी में पहुंच जाते हैं, जहां सबसे पहले यावोजी अपने डीमन के साथ मिलकर प्रैक्टिस कर रहा होता है और वो इस काम में पास भी हो जाता है। वो काफ़ी ज़्यादा खुश होता है। जैसे ही यू अपने कर्स को ओपन करने के लिए अपनी तलवार से अपना खून उसमें डालता है तो वो उसी जगह पर बेहोश हो जाता है। इसके बाद उसके सारे के सारे साथी उसके होश में आने का इंतजार कर रहे होते हैं। तो उसी तरफ वो लोग यू को देखते हैं जो कि अपने डर से जीतने की कोशिश कर रहा होता है। यहाँ हम उसके माइंड में उसे देखते हैं कि अपने बचपन की बॉडी में होता है, वहाँ पे उसके पेरेंट्स उसके ऊपर गुस्सा कर रहे होते हैं, उसके ऊपर चिल्ला रहे होते हैं, उसे मॉन्स्टर मॉन्स्टर कह रहे होते हैं। और यहाँ वो ये भी देखता है कि उसके मम्मी पापा उसे मारने की कोशिश कर रहे होते हैं। और जैसे ही वो अपने आप को बचाने के लिए उस जगह से भागने की कोशिश करता है कि तभी उसकी बिल्डिंग के फ्लोर में उसकी ऑर्फनेज के दोस्तों की लाशें पड़ी होती है। उसे देखकर यू उसी जगह में खड़ा का खड़ा रह जाता है कि तभी उसके पापा पीछे से आकर उसके ऊपर चाकू गोद देते हैं। इसके बाद यू अपने आप को एक अलग ही जगह में पाता है जहाँ पर कि उसके अंदर के डीमन उसे उसकी पेनफुल मेमोरीज से तोड़ने की कोशिश कर रही होती है, उसे डराने की भी। लेकिन यहाँ पर यू सब कुछ समझता था और वो उससे कहता है कि इस चीज़ का कोई भी फायदा नहीं है। यहाँ वो डीमन इल्यूजन्स बनाकर उसे डराने की कोशिश करता है, लेकिन अपने डर से जीत जाता है। इसके बाद उसकी आँख खुलती है तो उसके दोस्त उसकी तारीफ करते हैं कि वो अपने डर से जीत गया। अगले सीन में हम मीका और इनके वैम्पायर वाले इलाके को देखते हैं। यहाँ पर कि फेरिड प्रिंसेस को लेकर मीटिंग में चले जाता है, जहाँ पर कि वो मीका को भी इनवाइट करता है। यहाँ पर वो यू के बारे में बात कर रहे होते हैं कि कैसे वो एक मॉन्स्टर में बदल गया। वो ये भी बताते हैं कि यू और कोई नहीं बल्कि मीका का दोस्त है। और जब यहाँ पर मीटिंग खत्म होती है तो वो प्रिंसेस उसके ऊपर चिल्लाने लगती है और कहती कि आखिर तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मीका को बीच में लाने की, अगर उसे कुछ भी हो तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। जिस पर फेरिड कहता है कि आज नहीं तो कल मीका का सच वैसे भी बाहर आना ही था। तो उसी तरफ हम यू और उसकी पूरी टीम को देखते हैं जो कि सब के सब अपने डीमंस के साथ अच्छी फ्रेंडशिप करने के लिए अपने डर से जीत रहे होते हैं। यहाँ पर हम किमाजुकी की फियर को देखते हैं जहाँ पर कि वो अपनी बहन को बचा रहा होता है। उसकी बहन काफी ज्यादा बीमार थी, इस पर उसके दोस्त उसे आइडिया देता है कि क्यों ना तुम अपनी बहन को इस चाकू से मार दो और तुम्हारे सर से ये बोझ भी चले जाएगा।
अंदर जाने के बाद उसकी बहन भी उसे उकसा रही होती है कि वो उसे मार दे। अगर वो ऐसा करेगा तो उसे उसकी चिंता करने की ज़रूरत नहीं होगी। यहाँ पर किमाजुकी काफ़ी ज़्यादा मैनिपुलेट हो चुका था। उसके पास और कोई भी रास्ता नहीं बचा था क्योंकि उसकी बहन काफ़ी ज़्यादा तकलीफ में होती है और उसके पास इस बीमारी का इलाज भी नहीं था, जिस पर कि वो चाकू पकड़ कर जैसे ही मारने वाला होता है कि तभी वो डीमन हैरान हो जाता है क्योंकि असल में उसने वो चाकू अपने ही पेट में मार दिया था और वो अपने इस डर से जीत चुका था। और इसके बाद वो यू को चैलेंज करने लगता है, जहाँ पर कि वो अपनी पावर से कफन को बाहर निकालता है और दूसरी तरफ यू अपनी स्वार्ड्स के क्लोन्स बनाकर उसके ऊपर वार करता है। हम देखते हैं कि उनके अटैक पर काफी बड़ा ब्लास्ट होता है। ये सब कुछ दूर खड़ी लड़कियां भी देख रही होती है। वो लोग आपस में बातें कर रहे होते हैं कि आखिर इन लोगों को इतने पावरफुल वेपन क्यों दिए गए हैं, आखिर गिरिन करना क्या चाहता है। अगर इस बारे में सीनियर ग्रुप्स को पता चलेगा तो वो क्या करेंगे। हारुटो और उनका ग्रुप आखिर गिरिन करना क्या चाहता है और उसने इन सारी चीजों के बारे में उन लोगों को क्यों नहीं बताया कि उन्होंने यू और उनके साथियों को इतने पावरफुल वेपन दिए हुए। और इसके बाद हम देखते हैं कि शिनोवा और उसकी दोस्तें सोचने लगते हैं। उन्हें काफी ज्यादा बुरा लगता है कि असल में शायद कुछ बड़ा होने वाला है। दूसरी तरफ हम वैम्पायर्स के यहाँ से एक बच्चे को देखते हैं जो कि चिट्ठी में लिख कर कबूतर के जरिए उस चिट्ठी को आर्मी एरिया तक पहुंचा देता है, जो मैसेज डायरेक्ट एआई को मिलता है, यानी कि हारुटो के ग्रुप के एक मेंबर को, और वो लेटर वो डायरेक्ट हारुटो को पकड़ा देती है। अब दूसरी तरफ हम सुबह के टाइम पर उन सारे लड़कों को देखते हैं जो कि भागते भागते हेल्प मांग रहे होते हैं, क्योंकि असल में शिनोवा और उसकी दोस्त ने खाना बनाते टाइम गैस पे आग लगा दी थी क्योंकि वो तवे के लिए लड़ रहे थे। तभी उस जगह में किमिज़ुकी सामने आता है, उन्हें अपनी कुकिंग स्किल्स दिखाने लगता है। खाना बनने के बाद यहाँ पर शिनोवा उन सारे लड़कों को बताती है कि असल में हमें तो ये लग रहा है कि किरिन हमारा लीडर है ही नहीं, आखिर वो करना क्या चाहता है, वो हम लोगों के ऊपर एक्सपेरिमेंट करता है। इसके बाद वो बताती है कि उस दिन बैटल फील्ड में उसने जो पिल्स दी थी असल में वो एक तरह का ड्रग था, जिसके बाद कैसे यू एक मॉन्स्टर में बदल गया। वो लोग हमें एक्सपेरिमेंट के लिए यूज कर रहे हैं, आखिर गिरिन हमारे साइड है भी या फिर नहीं। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि मैसेज मिलने के बाद हारुटो छत में पहुंचता है, जहां पर कि उन्होंने दो वैम्पायर्स को पकड़ा हुआ था। असल में वो उन वैम्पायर्स को डीमन में कन्वर्ट करना चाहते हैं, इवन कि नॉर्मल ह्यूमंस को भी, जिसके बाद वो अपनी डीमन आर्मी को बनाकर पूरे वर्ल्ड में राज करे। इसके बारे में वो गिरिन से बातें कर रहा होता है। हारुटो उससे बताता है कि कैसे उन्होंने वैम्पायर्स से हर सिटी को छुड़वाना होगा। सबसे पहले वो ऑर्डर देता है कि उन्हें और उसके ग्रुप को एक सिटी में 25 नोबल्स रहते हैं, उन्हें मारने के बाद वो इलाका उनके अंदर आ जाएगा और ये काम और कोई नहीं बल्कि गिरिन का ग्रुप करेगा। यहाँ पे गिरिन को लग रहा होता है कि शायद हारुटो उससे बहुत कुछ छुपा रहा है। दूसरी तरफ हम यू को देखते हैं जो कि बालकोनी में खड़े होके कुछ सोच रहा होता है। उसके पास शिनोवा भी आती है। वो गैस करती है कि शायद तुम ज़रूर से बैटल के बारे में ही सोच रहे होंगे ना, जिस पर यू कहता है कि हाँ तुमने बिल्कुल सही कहा। उसके जवाब में शिनोवा उससे कहती है कि अगर तुम बैटल के दौरान मॉन्स्टर में कन्वर्ट हो गई तो मैं तुम्हारी मदद ज़रूर करूँगी, क्योंकि लास्ट टाइम मैं ही तो तुम्हें होश में लाई थी। जिसके जवाब में यू कहता है कि वो उसकी जान को खतरे में नहीं डालना चाहता, लेकिन वो बैटल के दौरान गिरिन के साथ ही रहेगा, जिस पर कि शिनोवा भी उसकी बातों पे एग्री होती है। दूसरी तरफ हम मीका को देखते हैं जो कि खून का प्यासा बना हुआ भटक रहा होता है इधर उधर। वो उसी प्रिंसेस के पास आता है जो कि खून बना रही होती है उसके लिए, लेकिन यहाँ पर मीका जो कि काफी ज्यादा प्यासा होता है वो डायरेक्ट उसी की गर्दन के ऊपर अटैक कर देता है और उसकी गर्दन से खून पीने लगता है। और जब उसे एहसास होता है तो वो उससे दूर चले जाता है, उससे माफी भी मांगता है। यहाँ पर प्रिंसेस उससे कहती है कि ये तो ठीक है, लेकिन मुझे नहीं लगता ज्यादा दिनों तक तुम बिना इंसानी खून पिए रह भी पाओगे। जिस पर कि मीका कहता है कि मैं किसी को हर्ट नहीं करना चाहता हूँ, और अगर तुम्हें मीटिंग में ऑर्डर मिल चुका था मुझे मारने का तो तुम लोग मुझे मारना क्यों नहीं चाहते हो? ऐसे चुक चुक की जिंदगी से अच्छा है कि मैं मर जाऊँ। जिस पर वो प्रिंसेस उसकी उंगलियां दबाने लगती है और उससे कहती है कि ये बात फिर से मत कहना, क्योंकि तुम मेरा सिर्फ खिलौना हो जो कि मैं फाइनल बैटल में इस्तेमाल करने वाली हूँ तुम्हें तुम्हारे दोस्त के अगेंस्ट दे, जिस वजह से तुम ना इधर के रहोगे और ना ही उधर के। वेल यहाँ पर शिनोवा गिरिन के पास आती है जहाँ पर कि गिरिन उसे पूरा प्लान बताता है। और दूसरी तरफ वैम्पायर के साइड से मीका को भी ऑर्डर मिल चुका था युद्ध में जाने के लिए। और यहाँ हम हारुटो की लैब में एक वैम्पायर को देखते हैं जहाँ पर कि डॉक्टर्स उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट कर रहे होते हैं। यहाँ हम यू और उसके पूरे स्क्वाड को देखते हैं। वेल वो लोग निकोया सिटी के तरफ जा रहे होते हैं। असल में उस जगह में जाकर उन्हें नोबल वैम्पायर्स को हराकर उस एरिया को भी अपने अंदर करना था। वेल यहाँ पर यू सोच रहा होता है क्या मीका भी इस फाइट में आएगा। तभी अचानक से कोई मॉन्स्टर्स आकर उनके ऊपर अटैक करते थे और धीरे धीरे करके वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मॉन्स्टर्स आ चुके थे, जिस पर कि वो लोग उनके साथ फाइट करने लगते हैं। यहाँ यू भी अपनी स्वॉर्ड से एक एक करके उन सारे मॉन्स्टर्स को मारने लगता है। जहाँ हम देखते हैं कि मजाक में वो लोग वहाँ पे यू को छोड़कर अपनी गाड़ी भगा देते हैं, जिस पर कि यू को वहाँ से भागते भागते पैदल ही आना पड़ता है। दूसरी तरफ हम गिरिन के स्क्वाड को देखते हैं जो कि वहाँ पे अपनी पूरी आर्मी का इंतजार कर रहे होते हैं। गिरिन और उसका स्क्वाड आपस में लड़ रहे होते हैं एक फोटो को लेकर। तभी उस जगह पर शिन भी पहुंच जाता है अपनी सुपर कार को लेकर, और उस जगह में सबसे लेट और कोई नहीं बल्कि यू का स्क्वाड ही आता है, वो भी उसको पीछे छोड़ के, जिस पे कि उन लोगों को काफी ज्यादा डांटा जाता है और वो लोग उससे पूछते हैं कि यू कहाँ पर है, जिस पर शिनोवा बताते हैं कि वो पीछे ही छूट गया। और यहाँ गिरिन शिनोवा के ऊपर गुस्सा करने लगता है, क्या तुम्हें आर्मी के रूल्स के बारे में नहीं पता कि याद दिलाना पड़ेगा तुम सबको। तभी उस जगह पर यू भी पहुंच जाता है जो कि सबसे ज्यादा लेट आया था। अब गिरिन उसके स्क्वाड को कहता है कि उन सबको लास्ट में सजा दी जाएगी। इसके बाद गिरिन अपनी पूरी आर्मी को बताने लगता है कि शायद आज आखिरी दिन हो जब तुम अपने अपनों को देख रहे हो, अपने दोस्तों से गुड बाय कहने के लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि शायद हम में से आज काफी बंदे मारे जाएंगे, किसी को कुछ नहीं पता। हमें उन वैम्पायर को मारना ही हमारी विक्ट्री है, ना कि जिंदा लौट के आना। और इसके बाद वो उन सबको उकसाने लगता है और उनके अंदर जोश भरने लगता है। वेल इसके बाद हम देखते हैं कि यू का पूरा स्क्वाड गिरिन के स्क्वाड के सामने आता है, जहाँ पर गिरिन उसे डांट रहा होता है।
यहाँ पे यू से बताता है कि रास्ते में मॉन्स्टर्स के साथ फाइट करने के लिए वो लेट हो गया, वो अपने दोस्तों को खतरे में नहीं डालना चाहता था, लेकिन गिरिन और उसके साथियों को पता था। अब यहाँ पर वो यू को सजा देने लगता है। वेल, इसको देखकर यू का पूरा स्क्वाड डर जाता है, लेकिन वो यहाँ पे यू को नीचे उतार देता है। इसके बाद किनर शिनोवा को बताता है कि आज उसकी एक गलती की वजह से अगर उसने यही गलती बैटलफील्ड में करी होती तो सबके सब लोग मारे जाते। उन्हें समझना होगा कि हर बात पे मजाक नहीं होता। और इसके बाद वो उनके पूरे स्क्वाड को अपने स्क्वाड से लड़ाने के लिए कहते हैं, जहाँ पर कि वो सब के सब एक दूसरे के ऊपर अटैक करना शुरू कर देते हैं। हम यहाँ पर देखते हैं कि शिन लॉन्ग रेंज वाला अटैक कर रहा होता है, जिस पर कि याओची उसके हर वार को डिस्ट्रॉय कर दे रहा था। दूसरी तरफ वो लोग गिरिन के अगेंस्ट फाइट कर रहे होते हैं, लेकिन हम देखते हैं कि गिरिन कितना ज़्यादा स्ट्रांग था, वो सबके सब मिलकर भी उसे नहीं हरा पा रहे थे। यहाँ जब वो यू के साथ फाइट कर रहा होता है तो वो उसके सर पे एक तालिस्मान चिपका देता है। यू उससे अपने आप से छुड़ाने की कोशिश करता है बट वो नहीं निकल रहा होता है और इस वजह से बाकी के लोग भी डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। यानी कि यू के स्क्वाड के इसी के मौके का फायदा उठाकर हम देखते हैं कि गिनेर और उसके टीम के लोग उन सबको नॉक कर देते हैं और वो ये मैच जीत जाते हैं। पे गिरिन शिनोवो को समझाता है कि अगर वो ऐसी लीडर बनी रहेगी तो शायद उनके स्क्वाड का क्या ही होगा। लीडर होने के नाते उसे लोगों को समझाना चाहिए अपने ग्रुप को। बट वो यहाँ पे यू की तारीफ करता है कि वो काफी अच्छी मेहनत कर रहा है टीम वर्क करने में। और अब इसके बाद हम देखते हैं कि वो यहाँ पे यू के स्क्वाड को एक नारामी इस बंदे के स्क्वाड के साथ ड्यू करने के लिए कहते हैं, यानी इस मिशन के दौरान उन दोनों का स्क्वाड साथ में ही चलेगा। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि मीका भी उसी निगोया सिटी में पहुंच चुका था। वहाँ पर उसका टीम बच्चों को किडनैप करके अपने इलाके में भेज रहे थे। यहाँ मीका को भी काफी ज्यादा प्यास लगी होती है बच्चों की खून की, लेकिन वो अपने आप को समझाने की कोशिश कर रहा होता है और काफी ज्यादा कंट्रोल भी कर रहा होता है अपने आप को। वो कोने में जाकर उस प्रिंसेस का ब्लड पीने लगता है, जिसकी वजह से उसकी प्यास और भी ज़्यादा बढ़ जाती है और वो उनमें से एक बच्चे को ज़मीन में पटक कर जैसे ही उसका खून पीने वाला होता है तभी उस जगह में उसका दोस्त आ जाता है, यानी कि उसका पार्टनर। वो उसे चिढ़ाने लगता है और कहता है कि तुमने तो कहा था कि तुम किसी भी बच्चे को खून नहीं पियोगे। यहाँ पर उसकी बातों को सुनकर मीका अपने होश में आ जाता है और इसके बाद वो उन सारे बच्चों को लेकर अपने इलाके की तरफ हेलीकॉप्टर से निकल पड़ते हैं। दूसरी तरफ अपनी पूरी आर्मी को एक बार फिर से जोश में लाकर कहता है कि अब समय आ चुका है। और इसके बाद वो सबके सब निकोया सिटी में भी पहुंच जाते हैं। वहां आने के बाद किरिन अपने और शिनोवा के स्क्वाड को और उस दूसरे स्क्वाड को समझाने लगता है उनके प्लान के बारे में, लेकिन नारुमी एग्री नहीं होता शिनोवा के स्क्वाड के साथ टीम वर्क करने के लिए, क्योंकि उसे लग रहा होता है कि शायद वो लोग कमजोर है। लेकिन यहाँ पे यू एग्री हो जाता है कि वो सबको पीछे से प्रोटेक्ट करने के लिए तैयार है। वेल, इसके बाद उनके टारगेट्स उस जगह में पहुंच चुके थे तो सबके सब अपने अपने काम पे लग जाते हैं। जहाँ लॉन्ग रेंज में हम शिन और याओजी को देखते हैं, जो कि दोनों के दोनों अपनी वेपन से अपने टारगेट को लॉक कर रहे होते हैं। अब वो वहाँ पे दूर खड़े एक वैम्पायर को देखते हैं जो कि नोबल वैम्पायर था। वो अपने दोस्तों के साथ बातें कर रहा होता है। उस बंदे का नाम लोकल वेस्कर होता है। वेल वो यहाँ पर इंसानी ब्लड पीकर आपस में जब बातें कर ही रहा होता है कि तभी उसे कुछ चीज़ का एहसास होता है। असल में दूसरी तरफ से शिन और यवुची ने उसके ऊपर अटैक करा था, जिस पर कि वो अपने बंदे को बचा लेता है सही टाइमिंग में नीचे झुककर, और वेपन्स की आवाज़ को सुनकर नीचे नानामी और शिनोवा के स्क्वाड भी अटैक करने के लिए तैयार हो जाते हैं। वहाँ पहुँचने के बाद वो उस वेस्कर के ऊपर अटैक करने लगता है, लेकिन हम देखते हैं कि वो वैम्पायर काफ़ी ज़्यादा पावरफुल था। वो एक एक करके उसके सारे स्क्वाड को निपटाने लगता है। गुस्से में आकर वो जैसे शिनो के ऊपर अटैक करने वाला ही था तो यू बीच में आकर उसके साथ फाइट करने लगता है। और जब वो लोग उसे भटकाए रहते कि तभी पीछे से नानामी के ग्रुप के मेंबर्स उसके पीठ में अपनी तलवार घोंप देते हैं, जिससे कि वो वैम्पायर इंजर्ड हो जाता है, लेकिन वो अब भी जिंदा था। वो उन लोगों के साथ फाइट कर रहा होता है, लेकिन हम देखते हैं कि नानामी स्पेल्स गा कर उसके एक हाथ में चेन्स बांध देता है। और जैसे ही दूसरी तरफ शिनोवा और उसके स्क्वाड के लोग उसके ऊपर अटैक करने के लिए आ ही रहे थे कि उससे पहले उसका हाथ टूटकर नीचे गिर जाता है, जिस पर कि वो वैम्पायर दूर खड़ा हो जाता है। वो उस जगह से भागने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन हम देखते हैं कि वो लोग उसके कटे हुए हाथ पर जैसी अपनी कर्स वाली स्वाद डालते तो उसे दर्द हो रहा होता है। गुस्से में आकर वो उन लोगों के साथ एक बार फिर से फाइट करने लगता है। उसे फाइट के दौरान पता चलता है कि ये लोग और कोई नहीं बल्कि एक नॉर्मल ह्यूमंस है। यहाँ वो उनके अटैक की वजह से काफ़ी ज़्यादा जख्मी हो चुका था और वो नहीं चाहता था कि वो किसी इंसान के हाथों से मरे, इसलिए वो शिनोवा के पास से तलवार पकड़ के खुद से खुद को मार कर ख़त्म कर देता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि नानामी का स्क्वाड और शिनोवा का स्क्वाड काफ़ी ज़्यादा खुशी मनाने लगते हैं कि बिना किसी को हार्म पहुंचाए अपने स्क्वाड में वो लोग जीत गए। यहाँ हम गिनिर को देखते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इंजर्ड हो चुका था, उसके पार्टनर्स भी, लेकिन वो भी अपने मिशन में पास हो चुके थे। उन्होंने भी इन वैम्पायर्स को मार चुका था, लेकिन उन्हें इस बात का दुख था कि उनके स्क्वाड के काफ़ी ज़्यादा मेंबर्स मारे जा चुके हैं और वो लोग अपने साथियों को नहीं बचा पाए। वेल गिनर कहता है कि हमने अपने लोगों को सेक्रीफाइस तो करना ही था, कुछ चीज़ पाने के लिए कुछ चीज़ खोनी भी पड़ती है। इसके बाद उनका नेक्स्ट मिशन और कोई नहीं बल्कि एक और वैम्पायर को मारना, यानी कि इस फोर्ट को। हम उस क्रॉली इस फोर्ट को देखते हैं जो कि गवर्नमेंट बिल्डिंग में ऑफिस में बैठा होता है। वो उस जगह में उन्हीं लोगों का इंतजार कर रहा होता है, यानी कि ह्यूमंस का, क्योंकि उसने उस जगह में ट्रैप पिसा के रखा हुआ था। वेल इसी के साथ इसका पार्ट वन एंड होता है। अगर आपको इसका पार्ट टू चाहिए तो कमेंट में ज़रूर बताना।